नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, जिसे आईपीयू के नाम से भी जानते हैं, तो इसका Bsc Nursing में एडमिशन प्रोसीजर है वो नीट स्कोर के बेसिस पे कंडक्ट करवाया जा रहा है। तो इसमें जो टोटल चार कॉलेज थी उनमें रजिस्ट्रेशन प्रोसेस ऑलरेडी कंप्लीट हो रखी है। तो अभी इसका एक रिसेंटली एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी आपको वीडियोज़ में सारी जानकारी प्रोवाइड करवा रखी है कि इसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कब से स्टार्ट हुआ था, कौन से कॉलेज इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सारा सब कुछ मैंने ऑलरेडी वीडियोज़ में बता रखा है। तो I hope आपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस और जो काउंसलिंग की प्रोसेस है वो आपने कंप्लीट कर ली होगी। तो काफ़ी सारी कैंडिडेट के ये डाउट था और ये इशू भी था कि सर हमारी जो काउंसलिंग में चॉइस प्रेफरेंस कब से स्टार्ट होगी, साथ ही चॉइस प्रेफरेंस फिल करने के बाद में रिजल्ट कब जारी होगा, रिपोर्टिंग कब करवानी रहेगी और फीस क्या रहेगी। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, आईपीयू में Bsc Nursing में एडमिशन प्रोसेस नीट स्कोर के बेसिस पे कंडक्ट करवाया जा रहा है और इसमें टोटल चार कॉलेज पार्टिसिपेट कर रही है जो दिल्ली बेस्ड कॉलेज है। आप यहाँ पे देख सकते हैं Lakshmi Bai Batra college, Saint Stephen college of nursing, school nursing Hindu Rao hospital है और कस्तूरबा हॉस्पिटल। ये आपके चार कॉलेज हैं, ये इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो इनका शेड्यूल जारी कर दिया गया है, आप कब से चॉइस फिलिंग है स्टार्ट कर सकते हैं। तो इन्होंने जो पहले रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करवा ली थी, तो जो कैंडिडेट जिन्होंने जो क्वालिफाइड है और जिन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रखा है और जो फीस है वो भी पे कर रखी है, जैसे इनके हज़ार रुपये हैं और बारह सौ रुपये हैं, ये अगर आपने फ़ीस पे कर रखी है तो अपना चॉइस फिलिंग है वो आप फिल कर सकते हैं। तो इनकी इन्होंने दो दिन का एक्स्ट्रा टाइम और दिया था सत्ताईस और अट्ठाईस को। तो अट्ठाईस को इनकी जो लास्ट डेट थी आपकी रजिस्ट्रेशन की और जो काउंसलिंग फ़ीस पे करने की, तो वो अट्ठाईस तारीख लास्ट डेट थी। अब आपकी जो नेक्स्ट है चॉइस फिलिंग की, वो डेट यहाँ पे जारी कर दी गई है। वो डेट आपको केवल दो ही दिन की दी गई है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको उनतीस जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा और तीस जनवरी को आपका जो चॉइस फिलिंग का प्रोसेस है वो आपका यहाँ पे टाइम देख सकते हैं ग्यारह बज के पचास मिनट पे रात में ये आपका टाइम है ख़त्म हो जाएगा। तो जिन कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन कर रखा है आईपीयू में, तो वो इन दो दिन का ध्यान रखें, इनके बाद में आप चॉइस फिलिंग नहीं कर पाएंगे। तो इसमें जिन कैंडिडेट ने अपनी एप्लीकेशन फ़ीस है वो पे कर रखी है जो हज़ार रुपये हैं, और जो काउंसलिंग फ़ीस है वो आपकी बारह सौ रुपये आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है, हज़ार रुपये आपकी काउंसलिंग फ़ीस है। तो बारह सौ रुपये है और ये हज़ार रुपये आपकी टोटल बाईस सौ रुपये जिन्होंने पे कर रखी है तो वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और काउंसलिंग में केवल दो ही दिन का टाइम मिलेगा, ये आपको अच्छे से देख लेना है। अब नेक्स्ट इसका जो रिजल्ट है वो कब तक जारी किया जाएगा, तो दोस्तों आपकी जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग है तो उसका रिजल्ट आपका इकतीस जनवरी दो को आपका जारी कर दिया जाएगा। मतलब कि नेक्स्ट थ्री डेज़ में आपकी चॉइस फिलिंग और आपका रिजल्ट है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में आपको जो चॉइस फिलिंग होगी तो उसके बाद में जिन कैंडिडेट को कॉलेज अलॉट होगा तो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का, तो उन्हें करना क्या रहेगा, उन्हें तीन फरवरी 2022 तक का समय दिया जाएगा। तो जिन कैंडिडेट को अपग्रेडेशन करवाना है तो उनको ऑप्शन आएगा फ्लोट का, तो वो फ्लोट पे क्लिक कर सकते हैं। और जिन्हें अपग्रेडेशन नहीं करवाना है, मतलब कि जो सीट अलॉट हुई है उसी में ही सेटिस्फाई है, तो वहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा फ्रीज़ का, तो फ्रीज़ पे आपको क्लिक करना है। फ्रीज़ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप अपग्रेडेशन नहीं करवा पाएंगे और आपको जो कॉलेज अलॉट हुई है उसमें आपको एडमिशन लेना रहेगा। तो ये दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है और ये दो चीज़ें आपको तीन फरवरी 2022 से पहले पहले ही कर लेनी है, क्योंकि इकतीस तारीख को आपको इकतीस जनवरी का आपको आपका रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। अगर किसी भी कैंडिडेट को कोई भी इश्यू है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। और नेक्स्ट अगर इसकी बात की जाए दोस्तों आपकी फ़ीस की, तो जिन कैंडिडेट को कॉलेज अलॉट हो जाता है और तीन फरवरी 2022 को रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद में फ्लोट या फ्रीज में से कोई भी ऑप्शन चूज़ करते हैं, जिन्होंने फ्रीज या फ्लोट दोनों में से कोई भी ऑप्शन चूज़ करते हैं, तो फिर वहाँ आपकी जो आगे की प्रोसेस रहेगी सीट अलॉटमेंट होने के बाद में आपको रहेगी चालीस हज़ार रुपये अपनी फ़ीस आए वो आपको पे करनी रहेगी। और पे करने के बाद में अपना जो अलॉटमेंट लेटर है या ऑफर लेटर है वो आप अपना जो वो निकाल सकते हैं। और जो चालीस हज़ार पे करने की जो डेट लास्ट डेट है वो भी आपकी तीन फरवरी तक ही दी गई है। तीन फरवरी तक आप अपना अलॉटमेंट लेटर निकाल सकते हैं और जो चालीस हज़ार रुपये फ़ीस है वो भी पे कर सकते हैं। और रिपोर्टिंग की डेट दोस्तों आपकी चार फरवरी से स्टार्ट हो जाएगी और इसकी सात फरवरी तक आपकी ये डेट रहने वाली है। तो ये आपकी जो शेड्यूल है वो कंप्लीट जारी कर दिया गया है। तो आपको ये डेट्स आपको अच्छे से ध्यान रखनी है क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट है। और चालीस हज़ार रुपया फीस सबमिट करने के बाद में आप अपना अलॉटमेंट लेटर या प्रोविजनल जो ऑफर लेटर है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। और जिसकी लास्ट डेट भी दोस्तों आपकी तीन फरवरी है और चार फरवरी से नेक्स्ट डे से आप सात फरवरी तक रिपोर्टिंग करवा सकते हैं कॉलेज में। तो दोस्तों ये शेड्यूल जारी किया गया। और नेक्स्ट जो सेकंड राउंड काउंसलिंग का जो प्रोसेस है वो आपको चौदह फरवरी 2022 को आपको जारी कर दिया जाएगा। सेकंड राउंड काउंसलिंग में कितनी कॉलेज जो कितनी सीट्स है वैकेंट रहेगी, प्रोसीजर क्या रहने वाला है। तो दोस्तों जो भी आपके डाउट था सारा क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।